20,000 करोन रुपे लेके नीरो मोदी मेहुल चोकसी भाग गया 10,000 करोन रुपे लेके विजे मालिया भाग गया 3,000 करोन रुपे लेके ललित मोदी भाग गया 6,000 करोन लेके नितिन संदेसरा भाग गया किसके पास गया ये पैसा? अरे ये पैसा गया, नरेंदर मोदी जी के मित्रों के पास गया, मित्रों के पास पूजी पतियों का यारा लाग करों रुपए उसको अपने मित्र को अमीर बनाना है हमको अपने मित्र को दुनिया का सबसे बड़ा अमीर बनाना है और मालूम है मानिवर उसको कितना कर जा दिया इस सरकार ने धाई लाख करोन रूपए धाई लाख करोन रूपए मानिवर धाई लाख करोन रूपए जीरों लगाते लगाते ठट जाएंगे एक इंसान को ठाई लाग करो रुपह और बच्चे दूद्ड पे टैक्स लगाते हो जिस महांगाई से पुरा देस करा रहा है मैं चंद लाइनों से अपनी बात सुरू करूंगा कि वो जिनके हाथ में हर Celsius चाले रहते हैं वो जिनके हाथ में हर से चाले रहते हैं आबाद उन्हीं के दम पे महल वाले रहते हैं ये देश जिनके हाथ नचाले है मानिवर उन्हीं के दम पर है उन्हीं के दम पर है लेकिन ये सरकार किसके लिए काम कर रही है नौजवान कहता है नौकरी दे दो सरकार कहती है पैसा नहीं है अगनी वीर लेके चार साल की नोकरी करो भारत की सेना कहती है पैसा दे दो सरकार कहती है तुम्हारे बजट का 63,000 करोन रुपए कम करेंगे माताएं बेहने कहती है गैस का सिलिंडर बढ़ गया बच्चे के दूद का दाम बढ़ गया आटा दाल चावल महगा हो गया उसको कम कर दो सरकार कहती है पैसा नहीं है किसान कहता है फसल का दाम दे दो खथ फसल का दाम दे दो सरकार कहती है पैसा नहीं है अरे बुजर्ग कहते है हमारी रेल की तीर थी आत्रा उसकी रियायत क्यों कम कर दी सरकार कहती है हमारे पास पैसा नहीं है देश के लोग कहते है सिक्षा का बजट तो बढ़ा दो सरकार कहती है दो परसंट से ज़्यादा बजट नहीं है अरे स्वास्त का बजट तो ठीक कर दो मोदी जी सरकार कहती है पैसा नहीं है मानवर ये पैसा गया कहा? किसके पास गया ये पैसा अरे ये पैसा गया नरेंद्र मोदी जी के मित्रों के पास गया मित्रों के पास मित्रों के पास गया मैं आपको बताता हूं मानिवर कहा कहा गया दीस हजार करोन रुपे लेके नीरो मोदी मेहुल चोकसी भाग गया दस हजार करोन रुपे लेके बिजे मालिया भाग गया तीन हजार करोन रुपे लेके ललित मोदी भाग गया छे हजार करोन लेके नितिन संदेसरा भाग गया और ये मेरी जानकारी नहीं है ये मेरी जानकारी नहीं मानिवर इस सरकार ने बताया पूंजी पतियों का ग्यारा लाग करों रुपए माफ किया ग्यारा लाग करों रुपए आप जीरों लगाते लगाते ठक जाएंगे मानिवर इतना पैसा इन्होंने पूंजी पतियों को माफ किया और इस सरकार को एक सनक है इस सरकार को एक सनक है उसको ये सनक है, हमको अपने मित्र को अमीर बनाना है, हमको अपने मित्र को अमीर बनाना है, हमको अपने मित्र को दुनिया का सबसे बड़ा अमीर बनाना है और मालूम है मानिवर उसको कितना करजा दिया इस सरकार ने धाई लाग करोंड रुपए धाई लाग करोंड रुपए मानिवर धाई लाग करोंड रुपए जीरों लगाते लगाते ठक जाएंगे एक इंसान को धाई लाग करोंड रुपए और बच्चे के दूत पे टेक्स लगाते हो आता डाल चावल पे टेक्स लगाते हो हिंदुस्तान के गरीब आदमी का खुन चूसने का काम करते हो सरकार किस के लिए चल रही मानुआ यह सरकार किस के लिए चल रही है इसको ध्यान से हमें सोचना पड़ेगा जब हम इसी सदन में किसान के काले कानून का विरोध कर रहे थे हमें सस्पेंट करके बाहर कर दिया गया एक साल के बाद ये सरकार कहती है ये सरकार कहती है अब हमें होसा गया हमारी तपस्या में कमी रह गई हम काला कानून वापस ले रहे क्यों भाई एक साल पहले कानून वापस ले लेते तो साड़े साथ सो किसानों को शहीद नहीं होना पड़ता आज एक छोटी सी बच्ची छे साल की बच्ची ने परदान मंत्री को चिठी लिखा है मानिवर मोदी जी कहा है मैं उस कीरती दूबे को बताना चाहता हूँ मोदी जी की पूरी सरकार जारखन में विधायकों की मंडी में वेस्त है विधायकों की मंडी में वेस्त है विधायक के खरीदने में लगे मानिवर विधाय खरीते में लगें, यह पूझी पतियों की सरकार चल रही है पूझी पतियों की गुलामी करने वाली सरकार चल रही है जो इस देश के अंडर महेंगाई बढ़ाने का काम करती है गरीब के लिए, खाने के लिए पैसा नहीं 800 दवाओं पर कैंसर की दवाओं पर किड्नी की दवाओं पर टीवी की दवाओं पर आपने दाम बढ़ा दिया आपने अस्पताल के कमरे तक पर दाम बढ़ा दिया आपकी सरकार DHFL के लिए काम करती है 34,000 करोन रुपए बैंकों का घोटाला DHFL ने किया और 29 करोन रुपए भारती जंता पार्टी को चंदा दिया है मानिवर इनसे हिसाब मांगना चाहिए क्यों नहीं जाती एडीन के पास क्यों नहीं जाती सीबिया इनके पास इनसे सवाल पूछना चाहिए मानिवर मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ आप ठाने के लिए आप के पास सरकार के पास पैसा नहीं उस पे तो टैक्स बढ़ा देते हो लेकिन गुजरात के अंदर जहरीली शराब पिलाते हो लोगों को जहरीली सराब 75 लोग जहरीली सराब पी के गुजरात के अंदर मरगे मानिवर 75 लोगों की जान चली गई दिल्ली के मुख्यमंतरी केजरीवाल जाते हैं देखने गुजरात का मुख्यमंतरी उन लोगों से मिलने नहीं जाता देश के प्रधान मंतरी उन लोगों से मिलने नहीं जाते हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरिवाल उन लोगों से मिलने जाते हैं, मानने और मैं एक कहना चाहता हूँ, मानने नो पॉइंट आप इल्डिंग सार, I'm not इल्डिंग, सार, I'm not इल्डिंग, सार, I'm not इल्डिंग, let me complete सार, सार, बस खतम कर रहा हूं सार, ये सरकार, पूझी प इसी चेर से कहा गया, जब बोलते रहो, तो किसी को पॉइंट आप इल्डिंग, सार, I'm not इल्डिंग, सार, ये सरकार, पूझी पतियों के लिए काम करती है, सरकार, एक बिल्डर, गुजरात के अंदर, सी आर पाटिल के इलाके में, उसके लिए रास्ता बनाने के लिए, र पाटिल के लिए, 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 पाटिल के ल Mr. 2040, irrelevant or repetition, the Chairman after having called the attention of the Council to the conduct of a member who persists in irrelevance or in tedious repetition can ask the Member to discontinue the speech. Sir, most of what has been said here does not relate to the topic being discussed in the Council, sir. तेके एपिए पॉइंट मालेस सबुपर इवसी मअधिया था तक किसी को つ एपिकर ठेल Urs Sun ठीक है कल तक कल तक किये दूशरे कारून था हाँ ठीक है बैट जो करेंगे खतम करेंगे सर सर मेरा समय खा रहे हैं लोग सर गुजरात में एक बिल्डर की सलग बनवाने के लिए राधा कृष्ण का मंदिर गिरा दिया इन लोगों ने करेंगे इस बिल्डर की खुला 狂द है फ्लीज कंकूов तांक यूए नहीं जात्व प्राइब इस अन्कव था जांक च्क्री